बच्चों, आज हम कक्षा छठी में पन्ना नंबर अस्सी पर जो पाठ है उस पाठ का अध्ययन करेंगे। यह एक लोककथा है। इस लोककथा के बारे में जानकारी लेंगे। बच्चों, हम बचपन में कई कहानियाँ सुनते हैं, लोक कथाएँ सुनते हैं। उसमें राजा रानी की कहानी, विक्रम वेताल की कहानी तथा अन्य कहानियाँ भी सुनते हैं। उसी प्रकार ये एक प्रचलित लोककथा है। केरल गांव की, केरल रियासत की यह एक प्रचलित लोककथा है। वहाँ के जो राजकुमार थे कैसे मुसीबत में आते हैं, इसकी जानकारी इस लोककथा में दी गई है। लोककथा का नाम केरल का राजकुमार। केरल राज्य में एक समय राजवर्मन नामक एक दयालु तथा चतुर राजा राज करता था। उसने अपने राज्य में अनेक ऐसी योजनाएं चलाई जिससे उसका राज्य धन धान्य से परिपूर्ण हो गया। वह राज्य में घूमता रहता, अपनी प्रजा के सुख दुख की सुनता और उनके कष्टों को दूर करने का भरसक प्रयत्न करता। देखो, केरल राज्य में राजवर्मन नाम के राजा थे। वो अपने प्रजा के लिए बहुत कुछ योजनाएं धन धान्य से परिपूर्ण राज्य में बनाते, नया हमेशा कुछ न कुछ लागते, इसलिए वे राज्य में हमेशा घूमते रहते थे और प्रजा का सुख दुख बांटते थे, उनके कष्टों को दूर करते थे। राजवर्मन का राज्य तो छोटा सा ही था, परंतु वहाँ के लोग बहुत परिश्रमी, ईमानदार थे। अपने राजा की वे दिल से प्रशंसा करते थे। राजवर्मन का राज्य छोटा था लेकिन परिश्रमी, ईमानदार लोग थे और अपने राजा की प्रशंसा करते थे। जहाँ राजवर्मन राज्य में एक पेड़ लगाने की सोचते, वहाँ सैकड़ों पेड़ लगा दिए जाते। देखो, राजा के मन में आया विचार राज्य के लोग पूरा करते। जैसे एक पेड़ लगाने की सोचते तो सैकड़ों पेड़ लग दिए जाते, लगा दिए जाते। तालाब खुदवाने की सोचते तो श्रमदान करने के लिए लोगों की भीड़ जुट जाती। सड़कें बनवाते कहते तो गांव-गांव में सड़कें बनने लगती। जहाँ ऐसा राजा और ऐसी प्रजा हो वहाँ लक्ष्मी की क्या कमी। उस राज्य में लक्ष्मी भी बहुत होती थी, क्योंकि प्रजा जिस प्रकार थी उसके किस जिस प्रकार राजा था उस प्रकार प्रजा भी उनके अनुसार चलती थी। अरब के व्यापारी राजवर्मन के राज्य में व्यापार के लिए आने लगे। वे सोने चांदी से भरे थैले लाते और गरम मसाले तथा इमारती लकड़ी ले जाते। देखो, सोने चांदी के बदले में इमारती का इमारत इमारत का लकड़ी और गरम मसाले ले जाते। राज्य की आमदनी दिनों दिन वृद्धि होने लगी, वृद्धि यानी बढ़ने लगी। राजा को बस एक ही दुख था, उसके पीछे इस हरे भरे धन धान्य से पूर्ण राज्य का क्या होगा? राजा का एक बेटा था रविवर्मन। वो अपने पिता का बहुत दुलारा था। दुलारा नहीं प्यारा। सेवकों के लाड़ ने उसे बिगाड़ दिया था। वह बहुत स्वार्थी बन गया था। सारा दिन अपने मित्रों के साथ खेलकूद में मग्न रहता। उसे राजकाज से कोई मतलब न था। आगे राजा ने रविवर्मन को समझाने की बहुत कोशिश की, परंतु रविवर्मन के राज्य की एक न सुनी। उसने अपना रास्ता नहीं बदला। कुछ दिन बीमार रहकर राजा राजवर्मन चल बसा। रविवर्मन रविवर्मन सिंहासन पर बैठा। स्वार्थी मित्रों से तो पहले ही घिरा था। पुराने मंत्रियों को हटाकर उन्हें ही मंत्री बना दिया। देखो, रविवर्मन की बहुत कोशिश की, तुरंत रविवर्मन राजा की एक न सुनी। उसने अपना रास्ता नहीं बदला। कुछ दिन बीमार रहकर राजा राजवर्मन चल बसा। रविवर्मन सिंहासन पर बैठ गए। स्वार्थी मित्रों से तो पहले ही से गिरा था। पुराने मंत्रियों को हटाकर उन्हें मंत्री, नए मंत्री बना दिए। वे राजा को उल्टी सीधी सलाह देते। राज्य का धन दोनों से लुटाते। राज्य में त्राही त्राही मच गई, पर सुनता कौन? राजा तक तो कोई बात पहुँची ही न थी। आगे रविवर्मन को जब तब धन की जरूरत पड़ती रहती। पहले तो राजकोष खाली हुआ और फिर प्रजा पर नए कर लगाए गए। इससे भी पूरा न पड़ा तो अरब व्यापारियों को बुलाया गया। दो तीन बार तो उन्होंने अग्रिम के रूप में कुछ धन दिया। राजा रविवर्मन ने अरब व्यापारियों से अग्रिम रकम ली। फिर उसके बदले में सामान न मिलने पर उन्होंने उस राज्य को छोड़ किसी अन्य स्थान पर जाने की सोची। <coughs> कमिटमेंट पूरी न होने पर राजा ने क्या किया, अन्य राज्य में अन्य राज्य में अरब लोग जाने लगे। अमावस्या आई तो रात के अंधेरे में अपने जहाज लेकर अरब व्यापारी वहाँ से चले गए। देखो कितने पुराने बरसों से वो अरब व्यापारी राजवर्मन के राज्य में आते थे, लेकिन रविवर्मन के राज्य में अमावस्या आई तो रात के अंधेरे में अपने जहाज लेकर अरब व्यापारी वहाँ से चले गए। पहरेदारों ने देखा तो घबराए। उनमें से एक अधिकारी भागा भागा राजमहल पहुँचा। जब उसे भीतर जाने की आज्ञा न मिली तो वह नंगी तलवार चलाता हुआ रास्ता बनाता हुआ ठीक राजा के सामने जा पहुँचा। महाराज, अरब व्यापारी अपने जहाज लेकर बंदरगाह छोड़ चुके हैं। रविवर्मन को पहले तो विश्वास ही नहीं हुआ कि क्यों कि उसने तो अरब व्यापारियों से और धन मंगवाया था।
कुछ होश आने पर रविवर्मन ने अपने पिता के पुराने मंत्रियों को बुला बे मंत्रियों को बुला भेजा, पर वे नहीं आए। सभी बहुत दुखी थे। वे जानते थे कि राजा के स्वार्थी मित्रों के कारण ही राज्य पर विपत्ति आई है। रविवर्मन सोच में पड़ गया। उसे अपने पिता की बातें याद आई। वह पश्चाताप की आग में जलने लगा। उसकी आंखें खुल गई थी। मित्रों ने उसका ध्यान इधर उधर करने की कोशिश की, पर रविवर्मन ने उन्हें दरबार से निकाल जाने की सलाह दी। देखो, रविवर्मन फिर सोच में पड़ गए कि ऐसा क्यों हो रहा है। उन्होंने फिर पिता के जो कर्मचारी थे उनको बुलाया, लेकिन वे नहीं आए। मित्रों ने उसका ध्यान इधर उधर करने की कोशिश की, पर रविवर्मन ने उन्हें दरबार से निकल जाने की सलाह दी। रविवर्मन बहुत बेचैन था। उसने प्रभात वेला में समुद्र के किनारे जाकर प्रार्थना करने की सोची। वहाँ राजा राजवर्मन ने धन की देवी लक्ष्मी की प्रतिष्ठा में एक मंदिर बनवाया था। देखो, राजवर्मन ने धन की देवी लक्ष्मी की प्रतिष्ठा में मंदिर बनवाया था। मंदिर समुद्र के किनारे पर बना था। मंदिर के पास पहुंचकर रविवर्मन ने सोचा, क्यों न स्नान करके देवी के दर्शन करूं। देखो, रविवर्मन मंदिर के दर्शन करने के लिए वहां पहुंचा। समु मंदिर समुद्र के किनारे पर बना था। मंदिर के पास पहुंचकर रविवर्मन ने सोचा, क्यों न स्नान करके देवी के दर्शन करूं। इस तरह से केरल के केरल का राजकुमार इस पाठ के अस्सी और इक्यासी पन्ने पर जो भाग था उसका अध्ययन आज हमने किया। आगे का अध्ययन हम शेष भाग अगले तासिका के समय करेंगे। यहाँ पर रुकते हैं हम। धन्यवाद।